दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आपकी points, organisation, special day, MCQ day, news of the day, PYQ cover कर सकते हैं। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है aman sir wifistudy, यहाँ पर इसे आप जरूर सर्च कर लें। PDF और लिंक आपको यहीं पे मिलने वाली है, तो आप इसे जरूर ज्वाइन करिएगा। और स्टार्ट करते हैं अपने आज के पहले क्वेश्चन को। देखिए, मिनिस्टर ऑफ स्टेट आयुष जो हैं डॉक्टर मंजू पारा जी, इनके द्वारा एक कैंपेन स्टार्ट करेगी आयुष आपके द्वार। तो सवाल ये पूछा है, क्वेश्चन बहुत ही आसान है कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा, तो डेफिनेटली मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा, लेकिन इसकी डिटेल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो डिटेल ज़रूर कवर कर लेते हैं। देखिए, पहली बात तो ये जो पूरा इवेंट हुआ था, ये पूरा इवेंट कहाँ से हुआ था, ठीक है, आयुष भवन से हुआ था। और इसमें क्या किया कि डॉक्टर मंजू पारा जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, इन्होंने ये कैंपेन जो स्टार्ट करी, इसमें इन्होंने प्रमोट किया कि जो मेडिसिनल प्लांट्स हैं उनको हमें कंजर्व करना है, उसको जो मेडिसिनल प्लांट्स हैं उनको हमें एज अ, ठीक है, पार्ट ऑफ फैमिली केयर करनी है उसकी। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। इसमें इन्होंने जो है, जो मिनिस्ट्री के जो स्टाफ है उन सभी को मेडिसिनल प्लांट्स जो हैं डिस्ट्रीब्यूट किए और ये टारगेट रखा कि आने वाले एक साल में, ठीक है, आने वाले एक साल में 75 लाख हाउस होल्ड जो है वहाँ पर जो है मेडिसिनल प्लांट जो है डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए। तो अभी इसकी शुरुआत कर भी दी गई थी, 45 लोकेशन में इस पूरे कैंपेन को प्रमोट किया गया है, ठीक है। और अभी 21 स्टेट जो हैं इस पूरे कैंपेन का हिस्सा बनने वाली है, जो एक्टिविटी जो है लॉन्च की गई है आयुष आपके द्वारा। और डेफिनेटली जो, जो मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे तेज पत्ता, आंवला, तुलसी, ब्राह्मी, ये सब जो है बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं, तो इसको प्रमोट करना ज़रूरी है। और सेम ऐसा कैंपेन मुंबई में भी किया गया, किसके द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, ठीक है, जो है उनके द्वारा किया गया। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूरी डिटेल मैंने आपको बता दी, कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है इसमें से, ठीक है। देखिए एक और question, India signed project agreement for air launch unmanned aerial vehicle. सवाल अब ये पूछा जा रहा है कि ये एग्रीमेंट इंडिया ने किसके साथ साइन किया है, तो इंडिया ने ये अमेरिका के साथ साइन किया। अब अमेरिका के साथ कोई डील साइन होती है ना डिफेंस में, या फिर ऐसे जो एयर एरियल व्हीकल्स हैं इन सब के लिए, तो वो एक पर्टिकुलर बेसिस पर होती है। वो बेस क्या है? वो बेस है defence technology and trade initiative. ये इंडिया और यूएसए के बीच में 2012 में साइन हुआ था। इसके तहत दोनों जो है बायलेटरली डिफेंस रिलेशनशिप को मजबूत करने में लगे हुए हैं, ठीक है। और दोनों के जो वर्किंग ग्रुप्स हैं वो लैंड, एयर, नेवल, एयरक्राफ्ट, चाहे चारों में से कोई कोई सा भी हो, ये इन दोनों चारों डोमेन में काम करते हैं। अब इसी के तहत जो है ये प्रोजेक्ट एग्रीमेंट जो है air launch unmanned aerial vehicle का लॉन्च किया गया। इसके साथ एक और है जिसके तहत इसे प्रोजेक्ट एग्रीमेंट को साइन किया गया, वो है research development testing and evaluation R D T and E memorandum, जो इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अमेरिका के यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के साथ साइन कर रखा है। तो ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है जिसके तहत इस पूरे एग्रीमेंट को साइन किया गया अमेरिका और इंडिया के बीच। तो एग्रीमेंट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब देखिए तीसरा सवाल, मनोज सरकार जो हैं इनको ब्रॉन्ज मेडल मिला है पैरा ओलंपिक में। हमेशा कवर करता हूँ, कोई भी मेडल आए हो तो अपडेट। तो इनको ये जो मेडल मिला है वो किस स्पोर्ट्स इवेंट में, तो बैडमिंटन में मिला है। इनके साथ एक और खिलाड़ी हैं जिनको गोल्ड भी मिला है, मनोज सरकार जी को मिला है ब्रॉन्ज। तो पहले मैं इनके बारे में बताऊंगा, ही इज़ द मैन. तो इनको ब्रॉन्ज मिला है और इन्होंने किसे हराया बैडमिंटन के इस इवेंट में, इन्होंने जापान के खिलाड़ी हैं, ठीक है, जापान के खिलाड़ी हैं डेश्यूक, इनको हरा के ये ब्रॉन्ज जीता है, ठीक है। इनको पहले भी कुछ अवार्ड्स मिल चुके हैं, गोल्ड मेडल इन्होंने 2011 के एशियन चैंपियनशिप जो हुई थी बीजिंग में उसमें जीता था, और 2018 में इनको अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। तो फेमस खिलाड़ी हैं। और दूसरा एक गोल्ड भी बैडमिंटन इवेंट में जीता गया, वो किसके द्वारा जीता गया, प्रमोद भगत जी के द्वारा। आप इधर एक इमेज देख सकते हैं, प्रमोद भगत, इनको गोल्ड मिला है, ठीक है। इन्होंने किसे हराया है गोल्ड जीतने के लिए, ब्रिटेन के खिलाड़ी हैं, उनको हराया बैडमिंटन के टूर्नामेंट में, सेम टोक्यो पैरालंपिक। तो ये दो जो है ना गोल्ड और जो ब्रॉन्ज है वो एक ही इवेंट में आए हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है, which of the following space agency Mars rover has collected the first rock sample. जब ये रिटर्न कर रहा था तभी इसने रॉक सैंपल कलेक्ट किया, मतलब इस बार ये सक्सेसफुल रहा। मैंने इसके बारे में पहले भी बताया था, कल या परसों शायद मैंने चाइना के एक हेलीकॉप्टर के बारे में बताया मार्स मिशन के उसमें, तो उसमें मैंने आपको एक जिक्र किया था कि नासा का एक प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है नासा, ठीक है। नासा का एक पूरा प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट के बारे में बताता हूँ। मार्स का जो परसिवरेंस रोवर है, ठीक है, ये नासा के द्वारा भेजा गया था। इसने पहले भी 5 अगस्त को एक अटेम्प्ट किया था कि जो मार्स है वहाँ पर जो स्टोन्स हैं, वहाँ पर जो रॉक्स हैं उसको कलेक्ट किया जाए, ठीक है। लेकिन उस समय ये अनसक्सेसफुल रहे 5 अगस्त के ड्रिल में, क्योंकि जब ड्रिलिंग करते समय जो मटेरियल था, जो रॉक मटेरियल था वो सॉफ्ट था, जो कि टूट गया और वो कलेक्शन ट्यूब में नहीं पहुंचा पाए। लेकिन अभी हाल फिलहाल में ये नासा ने दावा किया है कि मार्स परसिवरेंस ने ये सक्सेसफुली इस बारी रॉक जो है, ठीक है, इसको कलेक्ट कर लिया है और अब फ्यूचर मिशन में इसको जो है रिटर्न अर्थ पे लेके आया जाएगा। तो डेफिनेटली एक सक्सेस है, ठीक है, नासा के लिए। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। इंडियन पैरा एथलीट जो सिंहराज अधाना है, ठीक है, इन्होंने दो मेडल क्लेम करे हैं पैरा टोक्यो ओलंपिक में। देखिए अब ये कौन सी खेल में जीते हैं, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, शूटिंग में जीते हैं। देखिए मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से दो मेडल जीते हैं। मैं इसमें एक और खिलाड़ी का भी जिक्र करूंगा क्योंकि ये सेम इवेंट में ये भी जीते हैं। देखिए पहले तो ये जो व्यक्ति हैं ये हैं सिंहराज अधाना, जिन्होंने अभी जीता है सिल्वर, किस में? पिस्टल में, ठीक है। मिक्स 50 मीटर पिस्टल में इन्होंने जीता है सिल्वर, ठीक है। और इन्होंने पहले ब्रॉन्ज भी जीता इसी इवेंट में, मतलब ठीक है, पैरा ओलंपिक में ही। वो किस में था? वो 10 मीटर में था। वो किस में था? 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में था। तो मतलब ये अभी तक सिल्वर और ब्रॉन्ज दोनों जीत चुके हैं, ये जो है, ठीक है। और दूसरा है ये व्यक्ति, ये 19 ईयर ओल्ड मशीन जो मनीष जी हैं, इनके द्वारा क्या जीता हुआ, मनीष नरवाल जी के द्वारा क्या जीता गया है, ठीक है, गोल्ड जीता गया है, ठीक है। इट्स अ मेजर अचीवमेंट की इतनी कम आयु में इन्होंने गोल्ड जीता है, जैसे मैंने कल एक और बताया था, ठीक है। तो याद रखिएगा कि ये जो पिस्टल इवेंट 50 मीटर का हुआ तो इसमें हमें गोल्ड भी मिला है, इसमें हमें सिल्वर भी मिला है, ठीक है। नाम अलग अलग हैं बस खिलाड़ियों के, तो दोनों खिलाड़ी महत्वपूर्ण हैं, क्वेश्चन आ सकता है। हाल फिलहाल में वाइस प्रेसिडेंट जो हैं एशियन स्क्वैश जो फेडरेशन है उनके किसे बनाया गया है? तो बहुत फेमस खिलाड़ी हैं, ठीक है, इनको राष्ट्रपति से भी सम्मानित किया जा चुका है। आंसर है साइरस पोंचो, इसका आंसर है, ठीक है। तो साइरस पोंचो जो है ये आप देख सकते हैं, ये इनकी इमेज है और ये उस समय का इमेज जब प्रेसिडेंट एपीजे अब्दुल कलाम जी ने इन्हें द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया था, बीइंग अ, ठीक है, गुरु, ठीक है, डेफिनेटली। और इस समय इनकी एक पोजीशन भी है स्क्वैश जो रैकेट फेडरेशन ऑफ इंडिया है, एसआरएफआई, उनके ये सेक्रेटरी जनरल हैं और हाल फिलहाल में इन्हें जो है ना एशियन स्क्वैश फेडरेशन का वाइस प्रेसिडेंट चुना गया है चार साल के लिए। इसके अलावा ठीक है दो और व्यक्ति हैं, ठीक है, फैज़ अब्दुल्ला जिनको कुवैत से वाइस प्रेसिडेंट चुना गया है और दूसरे हैं, ठीक है, त्याग शोक जिनको कोरिया से चुना गया। तो तीन वाइस प्रेसिडेंट चुने गए हैं। ध्यान रखिएगा ये जो व्यक्ति हैं, ठीक है, साइरस पोंचा, ये जो हैं तीसरे ऐसे इंडियन हैं जिनको वाइस प्रेसिडेंट चुना गया है। इससे पहले world squash president N Ramachandran को चुना गया था और अभी जो करंट जो squash racket federation of India के प्रेसिडेंट है ना देवेंद्र नाथ सरागय, इनको भी किसी समय में वाइस प्रेसिडेंट चुना गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल है, मैं पूरा एक्सप्लेन फॉर्म में बता रहा हूँ A to Z information, so that कि आप किसी भी टॉपिक को पढ़ो वो क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, उसकी हर इंफॉर्मेशन आनी चाहिए, ठीक है। ये आपको वीडियो डेली सुबह छः बजे मिल जाती है World Affairs के वीडियो सेक्शन में और मेरे टेलीग्राम चैनल पे। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहला तो यही इंपॉर्टेंट है कि financial stability and development council की कौन सी मीटिंग हुई, तो ट्वेंटी फोर्थ मीटिंग हुई। और ये अमूमन देखा जाता है कि ये पूरी जो मीटिंग है ये मिनिस्टर कौन जो है इसे हेड करते हैं, चेयर करते हैं, तो वो फाइनेंस मिनिस्टर ही होते हैं, तो निर्मला सीतारमन जी के द्वारा ही इसे हेड किया गया। देखिए इस बार जो चौबीसवीं मीटिंग हुई इसके जो डिस्कशन पॉइंट्स थे वो financial stability, financial sector development, inter regulatory coordination, financial literacy, ये सब इनका डिस्कशन रहा। और इसमें और चीज़ें भी डिस्कस करेगी कि पहले जो फाइनेंशियल जो स्टेबिलिटी पूरा डेवलपमेंट काउंसिल की सब कमिटीज थी जो कि आरबीआई के गवर्नर चेयर करते हैं, उन्होंने जो जो चीज़ें डिसीजन लिए था उसका आउटपुट कुछ आया कि नहीं, ठीक है, तो पिछली मीटिंग से उनके कुछ रिजल्ट आए कि नहीं, ये सब चीज़ों पे फोकस किया गया। इस मीटिंग में और भी सदस्य आए थे, जैसे भगवत करात जो हैं मिनिस्टर ऑफ स्टेट फाइनेंस हैं, श्री पंकज जी भी सेम हैं, और आरबीआई के गवर्नर डेफिनेटली उसमें होंगे, ही इज़ द, ठीक है। और आप देख सकते हैं पूरी इमेज, तो ये कंप्लीट और भी बहुत सारे व्यक्ति इस, इसमें सम्मिलित हुए थे। क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन सी इंडियन कंपनी है जिसको prestigious association for talent development जो है इसमें बेस्ट अवार्ड मिला है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पावर ग्रिड को मिला है, पावर ग्रिड को। तो पावर ग्रिड ध्यान रखिएगा टॉप ट्वेंटी में it is the only one, ठीक है, of two Indian companies to get the, ठीक है, रैंक इन टॉप ट्वेंटी। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर आपसे पूछा जाए कि ये इन टोटल जो इनको अवार्ड मिला है ये कितने में से मिला है, seventy one organisation across the world है, जिसमें से इनको जो है एट्थ रैंक मिली है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन। और ये एसोसिएशन फॉर टैलेंट डेवलपमेंट जो है जिसको ए एस टी डी कहा जाता है, ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट एसोसिएशन है जो कि डेवलप टैलेंट जो ऑर्गेनाइजेशन में है उन सभी को सर्च करता है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है कि पावर ग्रिड को एट्थ रैंक मिली है अमंग सेवेंटी वन ऑर्गेनाइजेशन, क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। देखिए, which industry will host the international climate summit बीस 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 इक्कीस जो है, देखिए ये होस्ट किया जाएगा पीएचडी, मतलब हो ही चुका है, PhD chamber of commerce and industry के द्वारा। इसमें अभी इतना क्लियर कट इंफॉर्मेशन नहीं आया है, लेकिन बस इतना है कि इंडिया ने जो होस्ट किया है इंटरनेशनल क्लाइमेट समिट उसको रिप्रेजेंट कौन कर रहा है, ठीक है, ये कर रहे हैं, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, PhD chamber of commerce industry. और डिस्कशन पॉइंट्स क्या होने वाले हैं, हाइड्रोजन, नेशनल हाइड्रोजन पोर्टल का जो है ये डिस्कशन पॉइंट रहेगा, ठीक है, सदस्य ये हैं, ठीक है। तो इसका डिटेल में और जब आएगा, ठीक है, अपडेट मिलेगा तो डेफिनेटली इसको और क्लियर तरीके से बताऊंगा, ठीक है। अभी इसको कुछ अपडेट नहीं आया तो उसको पढ़ने का इतना फ़ायदा होगा नहीं, ठीक है। बस हमें इतना याद रखना है कि कौन इस समय जो है रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्वेश्चन आ सकता है और जो अपडेट आएगा वो क्लियर देखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट क्लासेस में जब भी अपडेट मिलेगा। ट्वेंटी एट्थ एडिशन जो है सिम्बेक्स का बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दो कौन से देश हैं, इंडिया किसके साथ ये ऑर्गेनाइजेशन जो नेवल एक्सरसाइज है करता है, तो ये बहुत फेमस है और बहुत पुरानी नेवल एक्सरसाइज है जो कंटिन्यूसली होती है। ये सिंगापुर के साथ है इंडिया का, तो इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। इसकी शुरुआत जो है 1994 में की गई। It's a longest continuous bilateral naval exercise जो कि इंडियन नेवी किसी फॉरेन कंट्री के साथ करता है, तो वो यही है सिम्बेक्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। 1994 में शुरुआत हुई।
चलिए, तो इंडिया की तरफ से कौन कौन था, तो इंडियन नेवी को रिप्रेजेंट किया guided missile destroyer INS Ranvijay के द्वारा, और भी बहुत सारे आईएनएस किल्तन, ठीक है, आईएनएस कोरा, ये सब। और जो सिंगापुर की तरफ से था वो क्लास फ्रिगेट आरएसएस टी फास्ट, और जितने भी आप एक बार ज़रूर रीड करिएगा सो that आपके लिए, ठीक है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो जाए। देखिए एक और क्वेश्चन, कौन सा स्टेट है जहां पर, ठीक है, first ever electric vehicle charging station जो है लेट डाउन किया गया, ये पावर ग्रिड ने लेट डाउन किया है, तो ये मेघालय में किया गया। आप देख सकते हैं पावर ग्रिड ने फाउंडेशन स्टोन रखे first ever electric vehicle charging station के, कहाँ पर, मेघालय में। याद रखिएगा पावर ग्रिड ने ये जो किया है, ठीक है, ये एग्जैक्टली लोकेशन क्या है, लैपलैंग शिलोंग ऑफिस कॉम्प्लेक्स है मेघालय में, ठीक है, जहाँ पर इसको सेटअप किया गया है। एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है कि जो ये पूरा इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है ये डेवलप किया गया फास्टर अडॉप्शन और मैन्युफैक्चरिंग हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक फेम जो पूरा एक स्कीम चला था उसके अंतर्गत इसे सेटअप किया गया। इसमें और भी टास्क दिया गया पावर ग्रिड को। पावर ग्रिड को ये टास्क दिया गया कि ये 11 ईवीसी ये जो है बनाएंगे electrical vehicle charging station Shillong शहर में, जिसमें से 5 पब्लिक एरिया में होंगे और 6 गवर्नमेंटल एरिया में होंगे, ठीक है। और इससे पहले ऐसा नहीं कि पावर ग्रिड ने मेघालय में पहली बार बनाया, पावर ग्रिड में इससे पहले ये जो सेटअप है ये major cities like Hyderabad, Ahmedabad, Delhi, Bangalore, Gurgaon, इन सब जगह पे सेटअप करा भी है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। आज के क्विक पॉइंट देखिए, सीएमडी किसे बनाया गया राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का, तो अतुल भट्ट को। दूसरा, 225 मिलियन यूरो का जो है फाइन व्हाट्सएप पर किसने लगाया प्राइवेसी वॉलेशन के ऊपर, तो आयरलैंड ने लगाया है, ठीक है। First women CMD of Engineers India Limited, तो कौन, ठीक है, वर्तिका शुक्ला जी, इन्हें बनाया गया। इसको मैं और डिटेल में ज़रूर पढ़ाऊंगा। कल मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि अहमद शाह अब्दाली, ठीक है, इन्होंने मराठास को कौन सी बैटल में हराया, तो रिया सिंह का बेहतरीन आंसर है थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है। और बाकी पूरी अदर बैटल्स की भी detail, battle of Buxar, battle of Khanwa और बैटल ऑफ तरेन, सारी देखिएगा ज़रूर, इंपॉर्टेंट है, पूरा डिटेल में पढ़ेगा करो। आज का क्वेश्चन देखिए जो सी जी एल में आया 2016 में, ठीक है, सतवाना एम्पायर के फाउंडर कौन, बाकी और जितने व्यक्ति हैं वो कौन है, और अदर मेजर एम्पायर्स के अगर आप फाउंडर्स के बारे में जानते हैं तो ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स पे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप मेरा Telegram channel Aman sir wifistudy ज़रूर सर्च करो, इसे ज्वाइन करो, इसमें मैं आपको PDF प्रोवाइड कराता हूँ, लिंक्स प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है, तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। और मेरी फ्री क्लासेस Unacademy पे हमेशा अवेलेबल होती हैं। देखिए मैं जो Unacademy की फ्री क्लासेस कराता हूँ वो आपको वर्ल्ड अफेयर लेवल की ही मिलेगी। करंट अफेयर जो है मेगा रिवीजन पिछले जनवरी से लेके, ठीक है, अभी जुलाई तक चल रहे होंगे। ध्यान रखिएगा मैं आपको अगस्त का कंपाइलेशन जल्द दूंगा, ठीक है, तो आप देख सकते हैं वो भी। मेरा प्रोफाइल फॉलो कर लीजिएगा अमनदीप शर्मा, जो आपको लिंक में भी मिल जाएगा, और रेफर कोड LIVE अमन है जिसको आपको यूज़ करना। कोर्सेस नए आ चुके हैं, मैंने आपको बताया है 8 सितंबर से नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं। चाहे आप एसएससी सिलेक्ट करें, चाहे आप कोई भी अन्य गोल सिलेक्ट करें, आपको क्लिक करने के बाद एक रेफर कोड लगाना पड़ता है और लाइव अमन Unacademy का वन शॉट सॉल्यूशन है जिसमें आप क्या है इस पूरे रेफर कोड को यूज़ करके लाइव अमन आप डिस्काउंट ले सकते हैं, सारे ऑफर ले सकते हैं। फीस को कम से कम करना चाहते हैं तो आप इस रेफर कोड को ज़रूर लगाइए। You can see कि इधर फीस जो कम हो रही है वो डेफिनेटली इस रेफर कोड को यूज़ करके हो रही है। तो 24 मंथ सिलेक्ट करके आप ये रेफर कोड ज़रूर लगाएं, फिर आप मंथ सिलेक्ट करें। इसमें आपको सारे टीचर, सारे सब्जेक्ट, सारे कोर्सेज सब कुछ मिलने वाला है जो Unacademy प्रोवाइड कराता है। तो आप ये रेफर कोड यूज़ करिए, कॉम्बैक का हिस्सा बन सकते हैं आप इसी रेफर कोड को यूज़ करके, ठीक है। सेशन को आप लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। सुबह छः बजे World Affairs के वीडियो सेक्शन में वीडियो आ जाता है, तो डेली देखिए। Thanks a lot for watching.